हेलो दोस्तों, कैसे हो सब लोग? CMA intermediate direct tax and indirect tax का पेपर यानी पेपर नंबर सेवन आप लोगों का दिसंबर 2024 में है और उसके लिए मैंने प्लान की है कुछ 80 मार्क्स स्ट्रेटेजी। दोस्तों 80 प्लस मार्क्स आप लेके आ सकते हो इजीली, बट उसका क्या टारगेट होगा, क्योंकि tax का पेपर बच्चों को टेक्निकल लगता है, तो इसकी तैयारी कैसे करनी चाहिए मैं शुरू से लेकर आखिर तक इस वीडियो के अंदर ये बताने वाला हूं कि आपकी एक स्ट्रैटेजी क्या रहेगी, क्या टॉपिक्स पर ज्यादा फोकस करना है, कौन से सबसे ईजीएस्ट टॉपिक्स हैं और कौन से सबसे टेक्निकल टॉपिक्स हैं और वेटेज क्या रहेगी उन टॉपिक्स की। तो दोस्तों 80 प्लस मार्क्स स्ट्रेटेजी दिसंबर 2024 के लिए आओ जरा देखें। तो मैं जो ये स्ट्रैटेजी बताने वाला हूं ना, ये आपके जितना पिछले एग्जामिनेशंस हुए, एमक्यूपीज हुए, जो भी मेरा पास्ट एक्सपीरियंस है, उन सबको देखते हुए मैंने ये स्ट्रैटेजी बनाई है 100 नंबर के पेपर की। पेपर नंबर है सेवन। डायरेक्ट tax और Indirect tax में आपको पता है 50 मार्क्स का डायरेक्ट tax और 50 मार्क्स का Indirect tax है। अब अगर आप मुझसे पूछोगे मोस्ट ईजीएस्ट टॉपिक, तो मैं पहले आपको डायरेक्ट tax के कुछ ईजीएस्ट टॉपिक्स दिखाता हूं जिसको आप खुद भी कर सकते हो। मतलब आपको टीचर से क्लासेस लेने की भी जरूरत नहीं है। अगर आप लोग अगर आप लोग स्टडी मैट देखते हो या फिर आप यूट्यूब पर वीडियोस देखते हो तो, तो मोस्ट ईजीएस्ट टॉपिक्स हैं residential status, residential status, salary, house property income, other sources and clubbing और set off and carry forward and agriculture income. ये सबसे ईजीएस्ट टॉपिक है दोस्तों। ये जो टॉपिक है इनकी वेटेज अगर मैं आपको इनको टोटल कर दूं जो पिछले एग्जाम के अंदर आए हैं, तो वो करीब करीब 25 से लेकर 30 नंबर की वेटेज हो जाती है सिर्फ और सिर्फ इन टॉपिक्स की। समझ रहे हो मेरी बात? मतलब कितना इंपॉर्टेंट है आप समझ रहे हो कि ये डायरेक्ट tax के ये टॉपिक अगर आप कर जाओ तो आपको टेक्निकल टॉपिक्स करने की जरूरत ही नहीं है। अगर आप 80 मार्क्स की स्ट्रेटेजी की बात कर रहे हो तो 80 मार्क्स के लिए तो सब कुछ करना पड़ेगा। 80 मार्क्स के लिए सिर्फ ये वेटेज नहीं करनी, सारे टॉपिक्स करने हैं। बट हाँ, मैं आपको बताना चाहता हूं कि ईजीएस्ट टॉपिक कौन से हैं। तो रेजिडेंशियल स्टेटस इजीली किया जा सकता है, सैलरी इनकम अच्छे से सॉल्व किया जा सकता है, हाउस प्रॉपर्टी बहुत ही इजी क्वेश्चंस आ रहे हैं एग्जाम के अंदर, अदर सोर्सेज और क्लबिंग आसान है, छोटे चैप्टर्स हैं, ये सब छोटे चैप्टर्स हैं। हाँ, इसमें से सैलरी थोड़ा सा लेंदी रहेगा बट मैं कहूंगा फिर भी आसान है। याद करने हैं फॉर्मूलाज, वो जो आपको लिमिट्स होती हैं वो याद करनी है और वो अप्लाई करनी है दोस्तों। इसके अलावा set off and carry forward है और एग्रीकल्चर इनकम है। ये ऐसे टॉपिक हैं जो ईजीएस्ट टॉपिक्स में कहूंगा और एग्जाम में क्वेश्चंस इसके ऊपर कई बार आ रहे हैं। अब मैं बात करूं मोस्ट टेक्निकल टॉपिक्स की, तो भाई साहब सबसे इंपॉर्टेंट तो आपको पता ही है पीजीबीपी। बच्चों का कहना है कि ये टेक्निकल टॉपिक है, हालांकि इतना कोई मुश्किल नहीं है, बट यस बच्चों का कहना है पीजीबीपी टेक्निकल टॉपिक है। कैपिटल गेन्स दोस्तों, कैपिटल गेन एक टेक्निकल टॉपिक है। डिडक्शंस और टीडीएस टीसीएस एडवांस tax मिला के ये चारों टॉपिक्स थोड़े से टेक्निकल हैं, वक्त लगता है याद करने में, इसके क्वेश्चंस को इंटरप्रेट करने में, समझने में। तो इन्हें लेंदी टॉपिक तो नहीं, मैं डिडक्शंस इतने लेंदी नहीं है, टीडीएस इतना लेंदी नहीं है, बट ये दोनों टॉपिक्स जो हैं ये काफी ज्यादा वक्त लगाते हैं आपको याद करने में, रिटेन करने में। पीजीबीपी और कैपिटल गेन्स के साथ कुछ ऐसा ही है, बट पीजीबीपी और कैपिटल गेन तो लेंदी भी बहुत है, मतलब बहुत सारे सेक्शंस हैं जो आपको इसमें पढ़ने होंगे।
तो दोस्तों मोस्ट टेक्निकल टॉपिक्स ये हैं चैप्टर्स, बट अगर मैं अब इनको बोलूं कि ये आपको करना है या नहीं करना है, तो भाई साहब देखो इनकी भी अगर मैं वेटेज देखूं तो आपको कम से कम 20 से लेकर 25 नंबर ये दे जाएंगे, तो इसलिए छोड़ नहीं सकते हो आप। पीजीबीपी कैपिटल गेन के टॉपिक्स कभी ज्यादा आते हैं कभी नहीं आते हैं, तो 20 से लेकर 25 नंबर की वेटेज इनकी भी है, ठीक है, मतलब अप डाउन चलती रहेगी। PGBP capital gain important topics होते हैं, बट अगर आप लोग 80 प्लस का प्लान कर रहे हो तो सारा ही करना है, है कि नहीं? सारे करने में से इजीएस्ट टॉपिक मैंने आपको बता दिए, टेक्निकल टॉपिक बता दिए, आपको अवेयर रहना है। जब भी आप क्लासेस परचेज कर रहे हो या आप क्लासेस पढ़ रहे हो किसी टीचर से, तो आपको देखना है कि वो टॉपिक जो है, जो सबसे डिफिकल्ट टॉपिक्स में आते हैं, टेक्निकल टॉपिक्स में आते हैं, वो टॉपिक टीचर ने कैसे करवाए हैं, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। पीजीबीपी कैपिटल गेन अगर 80 प्लस चाहिए तो। अब आ जाओ मेरे Indirect tax की तरफ दोस्तों। Indirect tax के अंदर मैंने एक मोस्ट ईजीएस्ट टॉपिक निकाले हैं जिसमें आप आराम से स्कोर कर सकते हो। मतलब आराम से स्कोर करने का मतलब है भाई अगर आप ये खुद भी पढ़ लो तो हो जाएगा। कॉम्पोजिशन स्कीम, ठीक है, सेक्शन नंबर होता है 10, ये आप हो सकता है आराम से कर सकते हो। टाइम ऑफ सप्लाई, इसके रूल्स अगर आप पढ़ लो तो टाइम ऑफ सप्लाई पढ़ना कोई मुश्किल नहीं है। वैल्यू ऑफ सप्लाई, ये भी अगर आप पढ़ लो तो इसके अंदर रीडिंग कर लो तो आपको कंटेंट में मुश्किल नहीं होगी और क्वेश्चन आना ही आना है। वैल्यू ऑफ सप्लाई, रजिस्ट्रेशन, ये भी आसान थ्योरी है, कोई ज्यादा मुश्किल वाली बात नहीं है। पेमेंट ऑफ tax 49 सेक्शन, ये भी आसान है, कोई मुश्किल वाली बात नहीं है, 49 और 50 इंटरेस्ट से रिलेटेड। और कस्टम ड्यूटी की कैलकुलेशन, अगर आप कस्टम ड्यूटी की कैलकुलेशन कहो तो कस्टम ड्यूटी की भी कैलकुलेशन करना आसान है, इतना कोई मुश्किल नहीं है। एग्जाम में हमेशा आ रहा है BCD, IGST, social welfare surcharge, उसकी कैलकुलेशन कैसे करनी है, एक पर्टिकुलर गुड की वैल्यू को कैसे फाइंड आउट करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है और इजीएस्ट टॉपिक भी है। तो यहां पर अगर हम बात करें कि मैंने जो टॉपिक्स कवर किए हैं सर इनकी क्या वेटेज रहेगी, तो भाई साहब आराम से ये आराम से 30 मार्क्स की वेटेज रखता है इजीली। 25 भी नहीं लिख रहा हूं मैं यहां पर, 30 लिख रहा हूं, क्योंकि इजीली ये 30 नंबर आपको देके जाएगा ये टॉपिक, अगर आप ये टॉपिक कर जाओ, ठीक है, अच्छे से कर जाओ तो। फिर इसके बाद आ जाता है मोस्ट टेक्निकल टॉपिक, इंपॉर्टेंट ये भी है बट ये टेक्निकल है, जिसको लेंथी, जिसके मतलब आप ये कहोगे कि सेक्शंस पढ़ते पढ़ते आपको लगेगा कि यार बड़ा मुश्किल हो रहा है, जैसे आईटीसी, इनपुट टैक्स क्रेडिट, रिटर्न्स, ठीक है, रिटर्न्स, इसके अलावा प्लेस ऑफ सप्लाई, सप्लाई इकलौता सप्लाई सेक्शन नंबर 7, वो आपको थोड़ा सा टेक्निकल लग सकता है। एग्जेम्पशंस, एग्जेम्पशंस बहुत सारी लिस्ट है कि कौन कौन सी सर्विसेज एग्जेम्प्ट है, वो भी आती है एग्जाम के अंदर। और कस्टम की वैल्यूएशन रूल्स, वैल्यूएशन रूल्स भी इंपॉर्टेंट होते हैं, जहां पर आपको गुड की वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है कि किस गुड की वैल्यू पर कस्टम ड्यूटी लगेगी और वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं। ये थोड़ा सा टेक्निकल टॉपिक आ जाते हैं और एग्जाम में ये भी चीज आती है। Is that clear? Custom duty में तो भाई साहब सीधी सी बात है, एग्जामिनर अभी तक जो है थियोरेटिकल क्वेश्चंस पे नहीं, प्रैक्टिकल क्वेश्चन पर ही फोकस कर रहा है अभी तक। अगर मैं पास एक्सपीरियंस की बात करूं तो अगर आप ये टॉपिक्स इंपॉर्टेंट टेक्निकल टॉपिक्स आप कर जाते हो तो आपके यहां पर भी करीब करीब 20 नंबर का इसकी वेटेज होगी, 20 मार्क्स, ठीक है, 20 मार्क्स की वेटेज इसकी होगी, आप इसमें 20 नंबर स्कोर कर सकते हो। तो दोस्तों 80 नंबर का अगर मैं कहूं तो 80 नंबर के लिए आपको क्या तैयारी करनी होगी? आपको तैयारी करनी होगी रेजिडेंशियल स्टेटस, सैलरी मैंने आपको बोला ये आसान है, house property, other sources, clubbing, set off and carry forward, agriculture income. आसान टॉपिक्स उठाओ अगर तो यहां पर आप 25 से 30 नंबर खींच सकते हो, और यहां पर आप आसान वाले टॉपिक उठाओ तो 30 नंबर यहां खींच सकते हो। तो ये तो हो गए 60 मार्क्स, ठीक है, 60 मार्क्स यहां हो गए। और टेक्निकल टॉपिक्स ऐसा तो है नहीं कि पढ़ने नहीं है, अगर आपके इसमें मार्क्स कुछ कटते भी हैं तो, तो भी आप लोग यहां पर कम से कम 10 नंबर स्कोर कर सकते हो, और यहां पर भी आप 10 नंबर तो इजीली स्कोर कर सकते हो। तो 80 नंबर बने कि नहीं बने? 80 मार्क्स की स्ट्रेटेजी इस तरीके से है। तो आप लोगों को समझना पड़ेगा पूरे कोर्स के अंदर कौन से टेक्निकल हैं, किन टॉपिक्स पर आपको ज्यादा ध्यान देना है, और कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो लल्लू पंजू टॉपिक हैं, है कि नहीं? लल्लू पंजू समझते हो कि भाई ठीक है रीड करेंगे तो हो जाएगा, मुश्किल वाली बात नहीं है। तो दोस्तों याद रखना, tax का पेपर इतना भी आसान नहीं होता, आसान होता है बट मैं कहूंगा इतना भी आसान नहीं है कि आपको लगे कि बस बिना पढ़े भी पहुंच जाएंगे तो आपको एग्जाम में आता होगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ टीचर जो आपको पढ़ा रहा है उसके एफर्ट डालने से कुछ नहीं होने वाला, आपके अपने एफर्ट, आप अपनी तरफ से कितनी मेहनत करते हो दोस्तों, उस पर बहुत डिपेंड करता है। तो CMA INTER TAX का पेपर बच्चों के लिए कई बार बहुत टेक्निकल पेपर होता है, मैंने देखा कई बार बच्चे कमेंट्स डाल रहे होते हैं बहुत मुश्किल पेपर था सर, बट मैं सच बताऊं तो 80 नंबर इजीली स्कोर किए जा सकते हैं अगर आपकी स्ट्रैटेजी सही रहे तो। Is that clear? That's it, आज के लिए इतना ही। और, और भी ऐसी कुछ वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहना, मैं और भी वीडियोस लेके आऊंगा। Thank you, bye bye.